Hello friends, welcome to little bit tech info. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एक हेडफोन का स्पीकर kaise repair कर सकते हैं। पर उससे पहले मैं आप सभी लोगों को thank you कहना चाहता हूं, क्योंकि मेरे 10,000 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं और उम्मीद करता हूं कि 1 लाख सब्सक्राइबर भी बहुत जल्दी पूरे हो जाएंगे। इसलिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले आपको हेडफोन से स्पीकर को निकालना होगा। अगर आपका स्पीकर बज नहीं रहा है तो उसी कंडीशन में आप रिपेयर कर सकते हैं इसको। अगर आपका लो बास हो गया है या फिर स्पीकर झरझरा रहा है तो उस कंडीशन में आप उसे रिपेयर नहीं कर सकते, आपको उसे रिप्लेस करना होगा किसी अदर स्पीकर से। क्योंकि उसमें फ्रेंड्स क्या होता है, लो बास में मैग्नेट वीक हो जाने की वजह से भी हो जाता है। कई बार डस्ट या जो आयरन पार्टिकल्स चिपके होने के कारण जब डायफ्राम जो है दबा रह जाता है, डायफ्राम के मूव ना होने की वजह से आपको साउंड का इफेक्ट अच्छा नहीं मिलता है, उसमें बेस नहीं आता, आपको सिर्फ साउंड सुनाई देता है। तो इसमें जो रिपेयर करने वाली जो चीज़ है वो सिर्फ कॉइल है, वो भी एक हद तक। अगर कॉइल के अंदर की वायर टूट जाए, मतलब आपकी जो मेन वायर से टूट जाए, तो उसे ढूंढने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ये हमारे हेयर से भी पतली वायर इसके अंदर लगी होती है, तो हमें उसे ही ढूंढना पड़ता है। तो अगर मिल जाए तो रिपेयर हो जाएगी, अदरवाइज़ कॉइल को रिपेयर करना नामुमकिन है उस कंडीशन में जब वायर टूट जाए। और ऐसे में वायर मैं आपको खोल के दिखाता हूँ इसको कि वायर जो है यहाँ से थोड़ी सी छोड़ी होती है कंपनी वालों ने, तो उसे हम उसको खींच के थोड़ा सा उसकी लेंथ को बढ़ा सकते हैं और वापसी यहाँ जोड़ सकते हैं, जिससे हमारा स्पीकर ठीक हो जाएगा। अभी मैं आपको स्पीकर ये चेक करा देता हूँ कि ये ख़राब है। देखिए ये लाइट ग्लो हो रही है। हमारी ये स्पीकर की पॉइंट्स पे लगाने पे लाइट ग्लो होनी चाहिए। एक सही स्पीकर की पहचान यही होती है कि कॉइल में हमें रजिस्टेंस मिलता ही मिलता है। देखिए, ये देखिए, यहाँ पर जब भी मैं दोनों पॉइंट्स पे चिपकाता हूँ तो लाइट जलती है और स्पीकर से एक खरखराहट की आवाज़ आती है। अगर आपके पास मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे आप लगा के चेक कीजिए, बीप आनी चाहिए। देखिए हमें 31 कॉइल का रेजिस्टेंस मिल रहा है, तो इसका मतलब हमारा जो इसका कॉइल जो है ठीक है। पर इस हेडफोन के स्पीकर का देखते हैं, इसमें हमें किसी तरह का कोई वैल्यू नहीं आ रही है, तो इसका जो कॉइल की वायर जो है ब्रेक हो गई होगी इस कॉर्नर से। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं।
स्पीकर को खोलते वक्त एक बात का ध्यान रखिए कि इस पर किसी भी तरह का मेटल जो है चिपके ना, जैसे स्क्रू हो गया। जब आप हेडफोन खोलेंगे तो बहुत सारे हेडफोन्स में स्क्रू लगे होते हैं। कई बार क्या होता है, आप इसको स्क्रूज और ये हेडफोन स्पीकर को साथ में रख देते हैं, तो उससे होता क्या है कि स्क्रू जो है इसके अंदर घुस जाते हैं और स्क्रू जो है डायफ्राम को दबा देते हैं, और इसमें जब पॉइंटेड एरिया होता है वो कभी-कभी इसमें घुस जाता है, तो उसकी वजह से इसमें होल हो जाता है। अब उस कंडीशन में आप डायफ्राम को कुछ नहीं कर सकते हैं, अगर दब जाए या फिर होल हो जाए। कई बार होता है कि जो स्क्रू ड्राइवर होता है वो चिपक जाता है इसके अंदर जाके, तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है कि मैग्नेट की कोई भी चीज़ या फिर मेटल की कोई भी चीज़ आपको हेडफोन के स्पीकर के आसपास नहीं रखना है। और स्पीकर को हमेशा अगर आप रख भी रहे हैं तो ऐसे रखिए, इस तरीके से कभी मत रखिए, ताकि इस पर किसी तरह का कोई भी आयरन पार्टिकल ना चिपके। तो चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। और खोलते वक्त ध्यान रखिए इस कॉर्नर का, यहीं पर वायर होती है। और अगर आपका जो स्पीकर ऐसे फ्रेम में लगा हुआ है तो सबसे पहले आपको इस कॉर्नर से ग्लू हटाना होगा। आप ये येलो येलो जो ग्लू है आपको दिखाई दे रहा होगा, ये ग्लू हटाने में मुझे काफ़ी वक्त लगा है, तो आप इसे हटा लीजिए। काफ़ी हार्ड ग्लू है ये, तो इसे हटाने के बाद ही आपका स्पीकर ओपन होगा। खोलते वक्त ध्यान रखिए आपके डायफ्राम में आपका जो ट्वीज़र या कोई भी शार्प टूल जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो डायफ्राम में ना घुसे। तो चलिए हम अब आप देख सकते हैं कि इसमें कॉइल यहाँ बीच में है और यहाँ से वायर जा रही है, और ये वायर जो है यहाँ से ऐसे मुड़ के यहाँ जॉइंट हुई पड़ी है। तो सबसे पहले हम इसको हटा लेते हैं ग्लू को। अब ये दो पॉइंट्स हैं, हमें इन पे वायर जोड़नी है कॉइल की, दोबारा से निकाल के इसमें से ढूंढ के। तो हम इसे पहले डायफ्राम निकाल लेंगे हम आराम से।
देखिए डायफ्राम को हमने निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल अच्छे से निकल गया है। आप भी इस बात का ध्यान रखिए कि आप इसको ज़बरदस्ती निकालने की कोशिश मत कीजिए, अदरवाइज़ आप देख सकते हैं कितना नाजुक है ये। और आप देख सकते हैं कि बीचों बीच इस पर एक कॉइल लगी हुई है और इन कॉइल की जो दो वायर जो है यहाँ से जा रही है। अब ये दो वायर आपको ही इसमें से निकालनी है। जैसे वायर काफ़ी पतली वायर है तो मैं आपको शायद अच्छे से दिखा ना पाऊँ। अब ये टूटता कैसे है फ्रेंड्स, ये एक नॉर्मली ये टूट जाते हैं जब स्पीकर वाइब्रेट करता है तो उस वक्त ये वायर कॉर्नर पे ही लगे होते हैं, कॉर्नर पे वाइब्रेट होने की वजह से वो टूट जाते हैं। तो इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे वायर को। फ्रेंड्स ये वाली वायर जो है थोड़ी सी छोटी हो गई है तो हम इसमें कोशिश करते हैं कि एक वायर जोड़ दें थोड़ी सी। देखिए यहाँ पे मैं ईयरफोन की वायर इस्तेमाल कर रहा हूँ।
देखिए वायर को मैंने जॉइंट करके लंबा कर लिया है। तो चलिए हम इसको यहाँ पर ऐसे फिट कर लेते हैं। सबसे पहले हम इस पर ग्लू लगा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो है वायर को सोल्ड कर लिया है, दोनों वायर को। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड वर्क है क्योंकि काफ़ी बारीक वायर होती है और अगर आपने थोड़ा सा भी ज़्यादा हीट दे दिया या फिर 2-3 बार मोड़ दिया तो वायर टूट जाती है। तो मैं सच बताऊं तो ये फालतू का काम है, तो बहुत मेहनत लगती है इसको रिपेयर करने में। चलिए तो इसे एक बार चेक कर लेते हैं हम कि हमें कॉन्टिन्यूटी मिल रही है कि नहीं मिल रही है। आप देख सकते हैं कि हमें 42 ओम का रेजिस्टेंस मिल रहा है और इस पर देखते हैं लाइट जल रही कि नहीं। देखिए लाइट भी ग्लो हो रही है और खड़खड़ाहट की आवाज़ भी आ रही है। तो हमारा ये स्पीकर तो ठीक हो चुका है। तो एक बार हम इसका फ्रेम लगा लेते हैं इसमें। ध्यान रखिए कि यहाँ पर आपको बिल्कुल भी दबाव नहीं देना।
फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा स्पीकर ठीक हो चुका है। तो चलिए एक बार हम इसमें म्यूज़िक बजा के इसको देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक ऑक्स केबल ले लिया और इसकी दो वायर्स हम इस स्पीकर पे जॉइंट कर देंगे। चलिए तो इसको टेस्ट करते हैं हम। तो फ्रेंड्स, हमारा जो स्पीकर है वो ठीक हो चुका है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching.